नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है मेरे अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि कल की क्लास में हम लोगों ने अलजेब्रा स्टार्ट किया और बहुत ही बढ़िया बढ़िया सुंदर सुंदर प्रश्न कर लिए थे और उन्हें कॉन्सेप्ट के साथ भी समझा था, साथ साथ ट्रिक क्या लगेगी, क्या अप्लाई करेंगे वो भी समझा था, ठीक है। उसी दिशा में हम आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन नंबर 11 तक हम डिस्कस कर चुके थे, क्वेश्चन 12 से आज डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन 12 से स्टार्ट करते हैं और यहाँ से देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, इनके कॉन्सेप्ट क्या है या इनका डायरेक्ट ट्रिक क्या है जिसको याद करके आप क्वेश्चन एग्जाम में बना सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप सब जानते होंगे कि अगर मैं एक एग्जांपल के तौर पे एक आपसे बात कहूँ कि अगर x plus one upon x बराबर अगर मान लो k है, क्या है k, और आपसे कहा जाए कि x square plus one upon x square की वैल्यू क्या होगी, तो आपको बताया जाता है कि आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे के स्क्वायर माइनस टू। क्या क्या अप्लाई करेंगे, के स्क्वायर माइनस टू। मतलब यहाँ पर k की जगह पे, यहाँ पे k की जगह पे क्या है, k की जगह पे पाँच है, इसका मतलब है पाँच का स्क्वायर माइनस दो, मतलब पचम पच्चीस माइनस दो बराबर तेईस। आपका आंसर तो तेईस आ चुका, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सवाल ये आया कि ये जो ट्रिक है ये चीज़ बनी कैसी होगी, तो बनने का तरीका क्या है इसके? भाई देखिए, बनने का तरीका सिंपल सा ये गणित होता है इसमें कि भाई हमने क्या माना, x plus one upon x बराबर के माना, ठीक है। हम कर देते हैं दोनों पक्षों का स्क्वायर, दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। जब वर्ग कर देते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसको अगर विस्तार से करके समझाऊं तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा आपको। और फिर जब हम इसका स्क्वायर खोलेंगे, भाई हम सब जानते हैं प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus का टू ए बी। तो हम लोग वही अप्लाई करेंगे। ए स्क्वायर का मतलब है एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर का मतलब है वन अपॉन एक्स स्क्वायर और टू ए बी का मतलब है two into x into one upon x बराबर क्या है के स्क्वायर। एक्स से एक्स खत्म हो जाता है तो x square plus one upon x square बराबर ये के स्क्वायर है, दो को इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का, तो x square plus one upon x square बराबर क्या आता है के स्क्वायर माइनस टू। वही बात हम रख लेते हैं, सिर्फ हमें इन सबसे कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ ये बात याद रख लेनी है कि अगर x plus one upon x बराबर हमें के दे रखा है, I think five दे सकता दे रखा है, थ्री दे रखा है, टेन दे रखा है, कुछ भी दे रखा है, तो सिर्फ हाँ सिर्फ जब हमसे x square plus one upon x square पूछेगा तब हम के स्क्वायर माइनस टू लगाएंगे। क्या लगाएंगे, के स्क्वायर माइनस टू। तो मैंने वही किया यहाँ पर कि भाई x plus one upon x बराबर हमें फाइव दिया है और हमसे डिमांड की गई थी कि x square plus one upon x square क्या होगा, तो हम लोगों ने क्या लगाया, के स्क्वायर माइनस टू, मतलब के की जगह पे पाँच लगाया, ये पाँच का स्क्वायर हो गया माइनस दो, पचम पच्चीस माइनस दो मतलब तेईस, ठीक है। ऐसे ही इसी तरीके से अगर मैं आगे बात करूं, नेक्स्ट क्वेश्चन को लिया है मैंने, भाई x plus one upon x की वैल्यू आपको दे रखी है छः, ठीक है, और x square plus one upon x square की वैल्यू बतानी है। मैंने आपसे क्या कहा था, मैंने आपसे कहा था कि आपको याद रखना है के स्क्वायर माइनस टू। क्या याद रखना है, के स्क्वायर माइनस टू। अगर आप चाहते हैं एग्जाम हॉल में टाइम सेव करना तो सीधे जैसे ही चीज़ें सामने आए तुरंत उनका ट्रिक या कॉन्सेप्ट क्या है दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए, ठीक है। तो के स्क्वायर माइनस टू का मतलब है यहाँ पे आप छः का स्क्वायर लगाओगे माइनस दो, छः चंग छत्तीस माइनस दो बराबर हो जाएगा चौंतीस। कितना हो जाएगा? चौंतीस। ये आपका हो जाएगा बी आंसर, ठीक है। ऐसे ही हम लोग बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब देखिए इसमें क्या है भाई, x plus one upon x बराबर थ्री दिया है और x की power four plus one upon x power four पूछ रहा है। तो भाई स्क्वायर वाला तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं फोर की तरफ। फोर की तरफ चलते हैं तो उसके लिए मैं एक बात बताना चाहूँगा। जैसे अभी मैंने आपसे कहा था कि अगर x plus one upon x जो है वो k है तो x square plus one upon x square का मान मैंने आपको बताया था के स्क्वायर माइनस टू। क्या बताया था? के स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। तो आपने देखा कि अगर x का वर्ग करता हूं तो स्क्वायर बनता है, स्क्वायर का वर्ग करता हूं तो घात चार बनता है, चार का वर्ग करूंगा तो घात आठ बनेगा, आठ का वर्ग करूंगा तो घात सोलह बनेगा, है ना। मतलब दो का वर्ग करूंगा तो देखिए इसका वर्ग किया ऐसे करके तो दो दूनी चार हो गया, चार का वर्ग किया मैंने तो दो चौक आठ हो गया, आठ का वर्ग किया मैंने तो आठ दूनी सोलह हो गया। यही कॉन्सेप्ट चलता है। तो मैं वही कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपको घात चार निकालना है तो अब आपको स्क्वायर पता है तो आप स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तब भी घात चार बन जाएगा। एक तरीका तो ये है। आप चाहते हैं सर दो बार नहीं करना, एक ही बार में करना है, तो फिर आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। भाई अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दूं, तो मुझे दिखाई देगा x square plus one upon x square का स्क्वायर और बराबर के स्क्वायर माइनस टू। इतना नहीं लगाएंगे हम लोग, सीधे से याद रखेंगे कि इसका जब वर्ग किया तो ये मिला, इसका वर्ग करेंगे तो घात चार मिलेगा, एक्स की घात चार प्लस वन अपॉन एक्स की घात चार। और ये आपको कॉन्सेप्ट जो है इस तरह से नजर आएगा, ठीक है। तो याद रख सकते हैं कि अगर हमें ये कॉन्सेप्ट दिया है तो के स्क्वायर माइनस टू लगा के याद रखते हैं x square plus one upon x square की जगह पे। वहीं पर एक्स का चार प्लस वन अपॉन एक्स का चार निकालना है तो आपको इतनी बात याद रखनी है। क्या याद रखनी है? के स्क्वायर माइनस टू का होल स्क्वायर माइनस टू। मतलब यहाँ पर आपको करना क्या है कि यहाँ पर जो तीन दे रखा है ये मान लो के की वैल्यू है, तो आप यहाँ पर लगाएंगे तीन का स्क्वायर माइनस दो, ठीक है, और इसका स्क्वायर माइनस दो, मतलब तीन का स्क्वायर होता है नौ, और नौ में से दो कम करेंगे सात हो जाएगा, सात का स्क्वायर करेंगे उनचास हो जाएगा, उनचास में से दो कम करेंगे आपके पास बचेगा सैंतालीस, ये आपका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। मतलब वही चीज़ है कि आपको अगर ये इतनी सी बात आपको डायरेक्ट याद है तो फिर आप बहुत टाइम सेव कर जाएंगे एग्जाम में, और अगर नहीं याद है तो भी आपके पास तरीका है। क्या तरीका है भाई? आपको पता है कि हमें x plus one upon x की वैल्यू थ्री दे रखी है, तो हम इसका निकाल लेंगे square, x square plus one upon x square की वैल्यू निकाल लेंगे। इसका कॉन्सेप्ट पढ़ा है हमने के स्क्वायर माइनस टू, मतलब तीन का स्क्वायर माइनस टू करेंगे तो तीन तीन नौ में से दो कम करेंगे सात मिलेगा। इसका मतलब है x square plus one upon x square की वैल्यू मिल गई सात। अब मैं एक बार इसका वर्ग करूंगा, इसका जब वर्ग करूंगा तो मिल जाएगा एक्स घात चार प्लस वन अपॉन एक्स घात चार।
फिर वही वाला कॉन्सेप्ट लगेगा वर्ग वाला, भाई सात का के स्क्वायर माइनस टू वाला, ठीक है, मतलब सात का स्क्वायर माइनस दो, सात सत्ते उनचास में से दो कम करूंगा सैंतालीस। अब आपकी इच्छा है, चाहे तो डायरेक्ट याद रखें चीज़ों को, यहाँ से कर लें, और डायरेक्ट ना याद रखें तो फिर आप दो स्टेप में पहले स्क्वायर निकालें फिर उसका स्क्वायर निकालें, ठीक है। कॉन्सेप्ट वही लगता है k square minus two, okay clear है। चलिए आगे समझते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। अब देखिए इसमें पावर एट आ गया, क्या आ गया, पावर एट। तो अभी मैंने आपको समझाया था कि अगर x plus one upon x की वैल्यू k है तो x square plus one upon x square बराबर आप लगाएंगे के स्क्वायर माइनस टू, और x की घात चार प्लस वन अपॉन एक्स की घात चार की वैल्यू आप लगाएंगे के स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर माइनस टू। वहीं आपको अगर सीधे चाहिए x की घात आठ और प्लस वन अपॉन एक्स की घात आठ, तो आप लगाएंगे कि के स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर और माइनस टू, मतलब इस पूरे का कर दिया whole square, k square minus two का स्क्वायर और माइनस टू था उसका होल स्क्वायर कर दिया, माइनस टू कर दिया। तो चाहें तो डायरेक्ट आप याद रख के निकाल सकते हैं, और नहीं निकालना चाहें तो आप सीधी सी बात है भाई, अभी आपने देखा, क्या देखा कि भाई हम जब इसका स्क्वायर करेंगे, मतलब जो हमें x plus one upon x बराबर थ्री दे रखा है, हम स्क्वायर निकालेंगे वन अपॉन एक्स ये वाला, तो हमें कॉन्सेप्ट क्या मिलेगा, k square minus two. K square minus two का मतलब है तीन का स्क्वायर माइनस दो, मतलब तीन तिया नौ में से दो कम करेंगे सात, एक तरीका ये हो गया। जब इसका स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा घात चार और घात चार, फिर वही के स्क्वायर माइनस टू मतलब सात का स्क्वायर माइनस दो, सात सत्ते उनचास में से दो कम करेंगे सैंतालीस मिलेगा। फिर आप इसका स्क्वायर करेंगे तो घात मिलेगा आठ और घात मिलेगा आठ, ठीक है, मतलब यहाँ पर हो जाएगा सैंतालीस का स्क्वायर और माइनस दो। जब सैंतालीस का स्क्वायर माइनस दो करेंगे तो आपको मिलेगा ये बाईस जीरो नौ और माइनस दो, तो आपके पास बचेगा बाईस जीरो सात। एक तो तरीका ये है कि आप स्क्वायर का स्क्वायर स्क्वायर का स्क्वायर करते चले जाएं और जहाँ तक आपको जाना है वहाँ जाके रोकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं। क्या याद रख सकते हैं भाई, देखिए यहाँ पे तीन है, यहाँ मैं तीन लगाऊंगा तो तीन का देखिए तीन लगाऊंगा तीन का स्क्वायर माइनस दो हो जाएगा। तीन का स्क्वायर माइनस दो का मतलब है, तीन का स्क्वायर का मतलब है तीन तिया नौ, नौ में से दो कम करेंगे मिलेगा सात, और सात का स्क्वायर हो जाएगा सात सत्ते उनचास, उनचास में से दो कम करेंगे बचेगा सैंतालीस, और सैंतालीस का स्क्वायर करेंगे तो सैंतालीस सैंतालीस का स्क्वायर हो जाएगा बाईस जीरो नौ, और बाईस जीरो नौ से दो कम करेंगे तो बाईस जीरो सात, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आप अगर डायरेक्ट याद रखना चाहते हैं तो डायरेक्ट याद रखिए, और आपकी इच्छा है तो स्क्वायर के स्क्वायर करके निकालना चाहते हैं तब भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब इस तरह का प्रश्न आप एग्जाम में गलत करके नहीं आएंगे, क्यों भाई? क्योंकि मैंने आपको बताया सीधे सीधे कॉन्सेप्ट लिखाता चल रहा हूँ, शॉर्ट नोट्स आप बनाते चलिए, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उन्होंने क्या करा इस बार। इस बार उन्होंने करा कि स्क्वायर दे रखा है और घात चार निकालना है। आपको पता है स्क्वायर का जब हम स्क्वायर करेंगे तो एक्स घात चार और वन अपॉन एक्स घात चार हो जाएगा। कॉन्सेप्ट वही लगाएंगे, कौन सा, के स्क्वायर माइनस टू, मतलब सात का स्क्वायर माइनस दो, उनचास में से दो कम करेंगे बचेगा सैंतालीस। ये आपका हो जाएगा सी आंसर। ठीक है, ये आपका हो जाएगा सी आंसर। क्लियर। ऐसे ही देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब चूंकि हम लोगों ने अभी प्लस वाले कॉन्सेप्ट की बात की थी, अब हम बात कर लेते हैं माइनस वाले की। तो माइनस वाले में क्या रखना है, देखिए सीधी सी बात है कि भाई अभी हमने कहा था कि अगर x plus one upon x बराबर हमें के दे रखा और हमें x square plus one upon x square चाहिए, तो आपने कहा सर के स्क्वायर माइनस टू होता है। ये कॉन्सेप्ट आपने कहा था, याद रखिएगा। ऐसे ही x minus one upon x बराबर अगर मैं के ले लूँ तो x square plus one upon x square की जो वैल्यू है वो हो जाएगी के स्क्वायर प्लस टू। ठीक है, बस याद इतना रखना है, अगर माइनस है तो यहाँ प्लस टू करते हैं, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस टू करते हैं, बस सीधी सी बात है ना। अब आप कहेंगे सर इसका तो कॉन्सेप्ट बता दिया था, ला के दिखा दिया था, इसको दिखाइए लाके, इसको ला के दिखाते हैं। देखिए अगर मैंने क्या कहा कि अगर x minus one upon x बराबर मैंने के माना, मैं दोनों पक्षों का कर दूं वर्ग, लो मैंने कर दिया वर्ग। अब जब दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया, स्क्वायर खोलेंगे, ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus का टू ए बी। तो x square plus one upon x square minus का टू ए बी, यही तो होता है ना, और बराबर चल रहा है के स्क्वायर। एक्स से एक्स खत्म हुआ तो x square plus one upon x square बराबर क्या मिलेगा, के स्क्वायर, और माइनस टू को ले जाऊँगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का। देखा आपने, मैंने आपको बताया कि कभी भी याद रखेंगे कि x minus one upon x की वैल्यू दे रखी है और x square plus one upon x square आपसे पूछ रहा है, तो आप याद रखेंगे के स्क्वायर प्लस टू। ठीक है, मतलब यहाँ पर आप लगाएंगे सीधे सीधे के स्क्वायर प्लस टू, मतलब पाँच का स्क्वायर प्लस टू, पचम पच्चीस प्लस दो आपका होता है सत्ताईस, तो आप जाएंगे बी ऑप्शन के साथ। ठीक है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यदि x घात चार प्लस वन अपॉन एक्स घात चार, इसका जो वैल्यू है वो सैंतालीस के बराबर है, तो x plus one upon x की वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए वही बात है, मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल देता हूँ। क्या एग्जांपल देता हूँ कि आपने देखा कि इस जब x का स्क्वायर किया तो x square हो गया, x square का स्क्वायर किया तो x घात चार हो गया, x घात चार का स्क्वायर करा तो x घात आठ हो गया, x घात आठ का स्क्वायर करेंगे तो x घात सोलह हो जाएगा। ये तो पैटर्न लग रहा है ना। तो ऐसे ही भाई स्क्वायर कर रहे हैं, अब हम स्क्वायर ना करके स्क्वायर रूट ले लें, अर्थात वर्ग ना करके वर्गमूल ले लें। वर्गमूल लेंगे तो क्या लेंगे, देखिए इसका वर्गमूल लेंगे हम, जब इसका वर्गमूल लेंगे तो हमें मिलेगा x घात दो प्लस वन अपॉन एक्स घात दो।
ठीक है ना, यही वर्गमूल मिलेगा। अब इसमें क्या करना है, जब इसका हम वर्गमूल ले रहे हैं तो वर्गमूल ले रहे हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जब वर्गमूल लिया तो ये ऐसा हो गया। अब सैंतालीस का तो वर्गमूल आएगा नहीं, सैंतालीस का स्क्वायर रूट तो आएगा नहीं, क्योंकि सैंतालीस परफेक्ट नहीं होता, परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं होता किसी का, परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। तो आप इसको परफेक्ट बनाने के लिए दो जोड़ेंगे या दो घटाएंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट में दो प्लस दो माइनस हो रहा था, तो या तो दो जोड़ेंगे या दो घटाएंगे, देखेंगे कहाँ पर मिलेगा। दो घटाएंगे तो सैंतालीस में से दो कम करेंगे, पैंतालीस मिलेगा, काम नहीं चलने वाला। सैंतालीस में दो जोड़ेंगे तो उनचास मिलेगा, काम चल जाएगा। तो सैंतालीस में कितना जोड़ा होगा, दो, दो जोड़ा होगा, तो जोड़ने पर हमें मिला होगा उनचास, उनचास का वर्गमूल हो गया होगा सात। ठीक है, ऐसे ही चूंकि अभी भी हमारे काम नहीं चला है, हमें एक स्टेप और पीछे जाना है, अब हमें फिर वर्गमूल लेना है। भाई इसका वर्गमूल लेंगे तो, तो ये हमें मिल जाएगा इस तरह से। अब सात का वर्गमूल तो नहीं आने वाला, तो हम दो घटाएंगे तो मिलेगा पाँच, काम नहीं चलने वाला। दो जोड़ेंगे तो मिलेगा नौ, नौ का क्या होगा तीन। इसका मतलब क्या है कि भाई x का चार प्लस वन अपॉन एक्स का चार बराबर सैंतालीस दे रखा है, तो x plus one upon x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। क्लियर है ना। चलिए एक और प्रश्न देखते हैं इसी तरह का। अब उन्होंने कहा कि x square plus one upon x square बराबर थर्टी एट है, ठीक है, और हमें x minus one upon x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसका तरीका क्या होता है फाइंड करने का, भाई सीधी सी बात है, अभी हमने बात करी जब इसका हम वर्गमूल लेंगे तो वर्गमूल मिलेगा x minus one upon x, ठीक है। अब कहोगे सब प्लस वाले का माइनस आएगा, ये आपने कैसे सोचा, चलिए मैं इसको बताता हूँ। अभी आप चलिए इतना मत सोचिए, साइन क्या होगा तो ये तो सोच सकते हैं ये x है और ये वन अपॉन एक्स है। साइन बीच में कौन से लेंगे अभी बताते हैं आपको। भाई अड़तीस में अगर आप दो जोड़ेंगे तो चालीस होगा, तो जोड़ने पर तो नहीं आ रहा ना वर्गमूल, दो घटाएंगे तो कितना होगा छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल कितना आएगा छः, तो घटाने पर आया है ना इसलिए माइनस। वहाँ पर जोड़ने पर बन रहा था सैंतालीस में दो जोड़ा उनचास बना था, इसलिए वहाँ पर हम प्लस का साइन ले रहे थे। यहाँ पर हम घटाने पर हमें पूर्ण वर्गमूल मिल रहा है इसलिए माइनस का आएगा। क्लियर है। तो x minus one upon x बराबर कितना आएगा छः, मतलब ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्लियर है। तो ये बातें तो समझ में आ गई होंगी। अब एक और प्रश्न देखते हैं इसी तरह का कि भाई x plus one upon x बराबर थ्री है तो x का चार प्लस वन अपॉन एक्स का चार बताइए। एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये आपको तीन दिया है, आपसे कहा गया कि x square plus one upon x square निकालो, क्या करेंगे आप? आपने कहा सर हमें याद है कॉन्सेप्ट, जब इससे इसमें जाते हैं तो हम लगाते हैं के स्क्वायर माइनस टू, मतलब तीन का स्क्वायर माइनस दो, मतलब तीन तीन नौ में से दो कम करेंगे सात। वही हम जब इसका स्क्वायर करते हैं तो मिल जाता है घात चार प्लस वन अपॉन एक्स घात चार। तो वही वाला कॉन्सेप्ट लगाते हैं, सात का स्क्वायर माइनस दो, सात सत्ते उनचास में से दो कम करेंगे बचेगा सैंतालीस।
इसका स्क्वायर करते हैं तो घात आठ हो जाती है, घात आठ हो जाती है मतलब हम वही लगाते हैं सैंतालीस का स्क्वायर माइनस दो, हमारे पास आ जाता है बाईस जीरो नौ। ठीक है, तो ऐसे क्रम में आप समझ पा रहे होंगे अगर घात सोलह भी चाहिए तो बाईस जीरो नौ का होल स्क्वायर करेंगे माइनस दो करेंगे, ये पैटर्न चलता रहेगा और आप चलते रहेंगे जहाँ तक आपको जाना है। आपने देख पा रहे होंगे कि x plus one upon x बराबर थ्री है और आपको घात चार चाहिए था, तो चार की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, फोर्टी सेवन, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा फोर्टी सेवन। ठीक है, तो आज हम लोग यही बात कर लेते हैं, बाकी हम कल की क्लास में बात करेंगे। किसकी बात करेंगे हम कल की क्लास में? कल की क्लास में हम बात करेंगे क्यूब वाले क्वेश्चंस की। ठीक है, कि जो क्यूब के क्वेश्चन होते हैं तो उनको कैसे बनाते हैं। फिर हम लोग दोनों का मिक्स लेंगे, घात पाँच होता है, घात सात होता है, घात नौ होता है, घात ग्यारह होता है, तो कैसे बनाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद ऐसे क्वेश्चन भी देखेंगे जिनमें कोई पैटर्न लागू नहीं होता, उनको भी हम कैसे बनाएंगे जो हमारे प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए। ठीक है, चलिए आज इजाज़त दीजिए, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद।